जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ साल 2024 में नवंबर के महीने में पंचक जो है वो कब से प्रारंभ हो रही हैं, कब तक चलने वाली हैं। आज के वीडियो में संपूर्ण जानकारी जो है वो इस वीडियो में आप सबके साथ शेयर करूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो और जान लेते हैं पंचक के बारे में संपूर्ण जानकारी। हिंदू धर्म में जो पंचक होती हैं उन्हें शुभ नहीं माना जाता है। पंचक के दौरान कोई भी शुभ कार्य या धार्मिक कार्य या ज्योतिष जो भी कार्य हैं वो नहीं किए जाते हैं, क्योंकि इनको करने की मनाही होती है। आ, साल 2024 में नवंबर के महीने में 9 नवंबर से रात्रि को ग्यारह बज के तीस मिनट से जो पंचक हैं वो प्रारंभ हो जाएंगी। इसके साथ ही साथ 14 नवंबर तक जो पंचक हैं वो चलेंगी। समय जो है वो रात्रि को तीन बज के नौ मिनट पर जो पंचक हैं वो चौदह तारीख को ख़त्म हो रही हैं, समाप्त हो रही हैं। ऐसे में पं, जो पंचक की अवधि है वो 9 नवंबर से लेके 14 नवंबर तक चलने वाली है। ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है कि प्रत्येक सत्ताईस दिनों के बाद पंचक लगते हैं, जब चंद्रदेव घनिष्ठा, शतभिषा, पूर्व भाद्रपद, उत्तरा भाद्रपद और रेवती नक्षत्र में विचरण करते हैं। इस समय को पंचक कहा जाता है, जिनकी अवधि जो है वो पाँच दिनों की होती है। इस अवधि में किसी भी प्रकार का कोई भी शुभ कार्य, मांगलिक कार्य नहीं किया जाता है। इन कार्यों को करने की मनाही होती है। कौन-कौन से जो कार्य हैं वो नहीं करने चाहिए वो हम आगे जानेंगे। पंचक की अवधि में कोई भी शुभ कार्य करने की मनाही होती है। अगर मान लीजिए बहुत सारे लोग हैं जो बोलते हैं कि नहीं ऐसे कुछ नहीं होता है, तो इनसे नकारात्मक जो परिणाम है वो उनके सामने आते हैं। मान्यताओं के अनुसार जो विवाह है, मुंडन है, गृह प्रवेश है, गृह निर्माण है, ये सारे शुभ कार्य जो हैं वो पंचक के दौरान नहीं करने चाहिए। इसके साथ ही साथ पंचक में पैसे से जुड़ा लेन देन नहीं करना चाहिए, दक्षिण दिशा की यात्रा नहीं करनी चाहिए। इसके दौरान जो छत है वो भी नहीं डलवाना चाहिए, जो लेंटर वगैरह है वो नहीं डलवाना चाहिए और चारपाई जो जैसे फोल्डिंग वगैरह है वो भी नहीं बुनवाना चाहिए। यात्रा जो है वो अगर आप दक्षिण दिशा में कर रहे हैं तो ये बहुत ज़्यादा अशुभ यात्रा जो है वो मानी गई है और इसका जो परिणाम है वो नकारात्मक तरीके से आपको मिलता है। इसलिए आपको जो पंचक है उस दौरान जो दक्षिण दिशा की यात्रा है वो करने की मनाही होती है। तो नवंबर के महीने में 9 नवंबर से 14 नवंबर तक ये पाँच दिन पंचक रहेंगी। इन पाँच दिनों में किसी भी प्रकार का कोई भी शुभ कार्य या किसी भी तरीके का जो मांगलिक कार्य है वो आपको नहीं करना होता है, क्योंकि अगर ये कार्य जो है वो किए जाएं तो इसमें नकारात्मक प्रभाव जो है वो देखने को मिलता है। इसलिए पंचक में किसी भी प्रकार का कोई भी शुभ कार्य, मांगलिक कार्य नहीं करना है। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आया है तो आप मुझे सपोर्ट ज़रूर करें इस चैनल को सब्सक्राइब करके और वीडियो को लाइक करके। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त कर रही हूँ दोस्तों। जय माता दी।